Hey guys, Amazon affiliate marketing for beginners in 2021 के अनदर पार्ट में आप सबका स्वागत है। आज का वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। आज मैं आपको बताऊंगा कैसे Google Image का यूज करके आप अपने Amazon affiliate marketing sales को और भी बढ़ा सकते हो, अपने अर्निंग्स को और भी बढ़ा सकते हो। अगर आपका कोई Website है जहां पे आप प्रोडक्ट्स के रिव्यूज़ लिखते हो या कंपैरिजन करते हो दो प्रोडक्ट्स के बीच में, या अगर आप यूट्यूब में मेरी तरह वीडियो बनाते हो या सोशल साइट पे कहीं पे भी किसी प्रोडक्ट के बारे में पोस्ट लिखते हो Amazon affiliate marketing के लिए, तो आप वहां पे कैसे traffic गेन करोगे, कैसे फॉलोअर गेन करोगे, वो भी बिल्कुल फ्री में Google Image के थ्रू जानने के लिए वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। अगर आप घर बैठे ऑनलाइन काम करके पैसे कमाना चाहते हो तो Amazon affiliate marketing passive income का one of the best source है। Amazon affiliate marketing के बारे में अगर आपको कुछ भी नहीं पता तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन सेक्शन पे और कमेंट सेक्शन पे आपको एक playlist का लिंक मिलेगा जहां पे मैंने Amazon affiliate marketing के बारे में एकदम बेसिक लेवल से सब कुछ बताया है। आप उन सारे वीडियोस को चेक कीजिए ताकि आप आज के इस वीडियो को बेटर वे में समझ पाओ। दोस्तों, Google Image के बारे में हम सभी जानते हैं। जब भी हमें किसी प्रोडक्ट का या किसी प्लेस का या कोई भी चीज़ जब हम गूगल पे सर्च करते हैं, किसी चीज़ का हमें इमेज को सर्च करना होता है तो सबसे पहले हमें Google Image का याद आता है। हम गूगल पे जाके सिंपली उस प्रोडक्ट के बारे में या उस चीज़ के बारे में सर्च करते हैं, इमेजेस पे जाते हैं और उस चीज़ के बारे में, उस लोकेशन के बारे में बहुत सारे इमेजेस हमारे सामने आ जाते हैं। दोस्तों, क्या आपने कभी नोटिस किया है जब आप इन इमेजेस को देखते हो और जब ओपन करते हो तो इमेजेस के नीचे ही उस इमेज का जो सोर्स यूआरएल है वो लिंक होता है वहाँ पे, जहाँ पे वो इमेज अपलोडेड है वहाँ तक आप जा सकते हो उस नीचे वाले लिंक पे क्लिक करके। दोस्तों, इसी तरीके से यहाँ पे देखिए, जब मैं Google Image में जाके डीएसएलआर कैमरा करके सर्च करता हूँ तो यहाँ पे बहुत सारे कैमरे के इमेजेस आ गए हैं। अभी अगर मैं किसी एक इमेज को ओपन करता हूँ और सोर्स यूआरएल पे जाता हूँ तो यहाँ पे आप चेक कर सकते हो, यहाँ पे उस कैमरे के बारे में कुछ स्पेसिफिकेशन बताया गया है, रिव्यूज़ लिखे गए हैं या कंपैरिजन दिया गया है, बिल्कुल जैसे आप Amazon affiliate marketing करते हो या जैसे मैंने अपने प्रीवियस कुछ वीडियोस में बताया है। इस तरीके से अगर आप भी ब्लॉग पोस्ट लिखते हो और Google Image के थ्रू अपने ब्लॉग पे traffic लाना चाहते हो, अपने सोशल साइट पे traffic लाना चाहते हो, यूट्यूब वीडियो में व्यूज़ लाना चाहते हो, वो आप बिल्कुल फ्री में Google Image में कर सकते हो। और दोस्तों, Google Image में किसी एक इमेज को rank करवाना आज के टाइम पे बहुत ही आसान है, क्योंकि ये जो मेथड है इसके बारे में बहुत लोगों को नहीं पता। सिंपली अगर आप मेरा नाम Google Image पे जाके सर्च करते हो राजदीप मिश्रा करके, तो Google Image में पहला फोटो आपको मेरा मिलेगा। नीचे आप स्क्रॉल डाउन करके देखो और भी बहुत सारे इमेजेस हैं और मैंने आपको बता दिया कैसे आपको सोर्स यूआरएल में पहुंचना है। तो अब देख लो ये सारा कुछ इमेज जो है सोर्स यूआरएल में जब आप पहुंचोगे कहाँ कहाँ पे अपलोड है आपको पता चल जाएगा।
मेरा जो Website है राजदीप मिश्रा डॉट कॉम, यहाँ पे अभी काम चल रहा है। दो तीन दिन पहले ही मैंने अपने image को यहाँ पे अबाउट सेक्शन पे ऐड किया था, वो image भी यहाँ पे rank हो चुका है। दो तीन दिन के अंदर अगर आप यहाँ पे Google Image में किसी एक image को rank करवा पाते हो, इतनी जल्दी ब्लॉग पोस्ट rank नहीं होते। अगर आप वर्डप्रेस में भी काम करते हो, बहुत अच्छा एक कंटेंट लिखते हो, अगर आप एक बिगिनर हो तो शुरू में उस पोस्ट को rank होने में भी सात दस दिन पंद्रह दिन लग जाते हैं, बट Google Image में उससे पहले बहुत जल्द आप rank कर सकते हो। और ये एक प्लस पॉइंट है अपने Website में, अपने सोशल साइट्स में, यूट्यूब वीडियो में व्यूज़ गेन करने के लिए, traffic गेन करने के लिए।
दोस्तों, क्या आप अपने लिए एक Amazon affiliate store बनाना चाहते हो और कम बजट के अंदर एक अच्छा होस्टिंग प्लान ढूंढ रहे हो? अगर आपका कोडिंग नॉलेज बिल्कुल जीरो है, आप बने बनाए टेम्पलेट्स चाहते हो अपने ऑनलाइन स्टोर को क्रिएट करने के लिए या एक review Website या कंपैरिजन Website के लिए, तो आप जायरो डॉट कॉम विजिट कर सकते हो। इनका प्राइस आप देख सकते हो बहुत ही कम है दूसरे होस्टिंग प्लान के हिसाब से। बहुत अच्छे होस्टिंग ये प्रोवाइड करते हैं और यहाँ पे जो प्राइस शो हो रहा है इसके ऊपर आपको एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिलेगा। डिस्काउंट कूपन कोड आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यहाँ पे और भी बहुत सारे प्रोडक्ट आपको मिल जाएंगे। लोगो मेकर मिलता है फ्री का, image रिसाइजर मिलता है, पॉलिसी जनरेटर्स आपको यहाँ पे मिल जाते हैं, साथ ही राइटिंग के भी बहुत सारे टूल्स यहाँ पे बिल्कुल फ्री में आपको दिए जाते हैं।
दोस्तों, Google Image में अपने इमेजेस को rank करवाने के लिए आपको दो सिंपल स्टेप्स फॉलो करने हैं। सबसे पहले तो आपको उस image को अपलोड करना होगा कहीं पे, चाहे वो अपना ब्लॉग पोस्ट हो, अपने फेसबुक पेज हो, इंस्टाग्राम हो, कहीं पे भी हो, या यूट्यूब का जो थंबनेल्स आता है वो थंबनेल्स भी rank होते हैं। मेरे भी यूट्यूब वीडियोस के कई सारे थंबनेल्स rank हैं। तो सबसे पहले तो आपको उस image को कहीं पे अपलोड करना होगा, बट अपलोड करने से पहले आपको उस image में कुछ डिटेल्स ऐड करने होंगे। कैसे करने हैं जानने के लिए चलते हैं लैपटॉप स्क्रीन पे।
सो फ्रेंड्स, यहाँ पे एक image है, आप देख सकते हो। इस image को मुझे Google Images में rank करवाना है ताकि वहां से मेरा व्यूज जनरेट हो, traffic आए। तो इसके लिए मुझे इस image में कुछ डिटेल्स ऐड करना है। सबसे पहले तो मैं इस image के ऊपर राइट क्लिक करूंगा। यहाँ पे सबसे नीचे मुझे प्रॉपर्टीज का एक ऑप्शन शो करेगा, इसके ऊपर मुझे क्लिक करना है। फिर यहाँ पे ऊपर आपको डिटेल्स का एक ऑप्शन शो करेगा, इसके ऊपर क्लिक करना है। और अभी यहाँ पे title, subject, rating, tags, comments, यहाँ पे कुछ डिटेल्स मुझे फिल करना है। तो इस image के लिए जो भी डिटेल्स है वो मैंने यहाँ पे नोटपैड पे लिख के रखा है। सबसे पहले तो यहाँ पे आपको आपके image का टाइटल फिल करना है। तो इस image को एक बार मैं ओपन करता हूं ताकि आप टाइटल को देख पाओ। तो देखिए इस image का जो टाइटल है top most profitable Amazon affiliate products categories. अभी आप image के ऊपर जो भी लिखते हो वही आपका टाइटल होगा, ऐसा नहीं है। इस image के ऊपर जो आप लिखते हो उसमें कुछ अगर कीवर्ड्स रहे तो वही काफी है। तो एक बार मैं आपको दिखा देता हूं। यहाँ पे देखिए ये टॉप मोस्ट जो है ये मेरा कीवर्ड नहीं है, मेरा जो कीवर्ड है ये मेरा टाइटल है, जैसे मैंने इसके ऊपर लिखा है। और जो मेरा मेन कीवर्ड है वो है profitable Amazon affiliate products and categories, जो मैंने इमेज के ऊपर भी लिखा है। और साथ ही यहाँ पे बिना स्पेस दिए, स्पेस के जगह पे कुछ इस तरीके से डैश दिया है, बिना स्पेस दिए कुछ इस तरीके से लिखा है, ठीक है। तो अभी जो डिटेल्स मैं फिल करूंगा, सबसे पहले तो इमेज के ऊपर जो भी लिखा है मैंने उसको मैं यहाँ पे टाइटल में डाल देता हूँ। अभी टाइटल के बाद यहाँ पे सब्जेक्ट आता है, सब्जेक्ट में मैं इसके कीवर्ड को डालूंगा। अगर आपने कभी भी ब्लॉग पोस्ट लिखा है तो वहां पे एक परमा लिंक आता है, तो परमा लिंक में भी आपको कुछ इस तरीके से लिखना चाहिए। कंटेंट राइटिंग के ऊपर मैंने कुछ वीडियोस बनाए थे, जब मैं फ्रीलांसिंग के ऊपर कैसे कंटेंट राइटिंग किया जाता है ये बताया था। तो कंटेंट राइटिंग के वीडियोस को अगर आप देखोगे तो आपको पता चल जाएगा, जब आप परमा लिंक जनरेट करते हो या एसईओ के पर्पस से जब आप किसी कंटेंट को लिखते हो तो वहां पे आपको कुछ इस तरीके से कीवर्ड को देना चाहिए ताकि वो rank हो सके। आप YouTube में playlist में जाके चेक कर सकते हो, कंटेंट राइटिंग के ऊपर playlist आपको मिल जाएगा। तो अभी यहाँ पे रेटिंग में आपको फाइव स्टार रेटिंग करना है इमेज को। अभी यहाँ पे आपको टैग्स ऐड करना है। आप अपने कंटेंट को जिन टैग्स के ऊपर rank करवाना चाहते हो वो सारे टैग्स आपको यहाँ पे डालने हैं। बट मैंने अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से देखा है, अगर आप इमेजेस में बहुत ज्यादा टैग्स डाल देते हो तो वो rank नहीं करता। तो कुछ ही टैग्स यहाँ पे डाले और बहुत शॉर्ट टैग यहाँ पे ना डाले, लॉन्ग टेल कीवर्ड अगर आप देंगे तो बेस्ट रहेगा। तो यहाँ पे मैंने कुछ टैग्स लिख के रखे, उनको मैं यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। कमेंट में आपको ये जो आपका मेन कीवर्ड रहेगा उसी को कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट कर देना है, या फिर आप टाइटल को भी कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट कर सकते हो। और बाकी आपको यहाँ पे कुछ भी नहीं डालना है, सब कुछ हो गया है। अभी बस आपको अप्लाई बटन पे क्लिक करना है, ओके पे क्लिक करना है। अभी आप इस इमेज को जिस भी सोशल साइट पे अपलोड करोगे, सोशल साइट में जब भी आप अपलोड करते हो तो वहां पे कुछ कीवर्ड्स डाल देना टाइटल में, क्योंकि जहां पे भी आप इमेज को अपलोड करते हो वहां पे कुछ डिस्क्रिप्शन वगैरह या टाइटल लिखने का जगह रहता है। तो आप टाइटल में जो भी आपका कीवर्ड है, ये यहाँ पे कीवर्ड है, ये profitable Amazon affiliate products and categories, तो जब आप वहां पे डालोगे तो कुछ इस तरीके से आप यहाँ पे स्पेस लगा सकते हो। ये जो डैश है इसको आप हटा देना, स्पेस देना, बट कीवर्ड को आपको वहां पे डालना है। और आप देखोगे कुछ ही दिन के अंदर आपका जो इमेज है वो Google Image में rank हो जाएगा। प्रोसेस बहुत ही सिंपल है और आप आसानी से इस चीज को कर सकते हो।
दोस्तों आज के टाइम पे बहुत सारे लोग ब्लॉग पोस्ट लिखते हैं, बहुत सारे लोग कंटेंट बनाते हैं, बट वो इमेजेस पे ध्यान नहीं देते। इसलिए आज भी Google Images में इमेज को rank करवाना इतना ज़्यादा आसान है और वहाँ से आप अच्छा खासा traffic गेन कर सकते हो, प्रॉफिट बना सकते हो। आपको इन छोटे चीज़ों पे ध्यान देना है, आपको इमेजेस को भी rank करवाना है, आगे चल के ये भी आपको बड़ा प्रॉफिट दे सकता है। I hope आज का वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा। अगर ऐसा है तो वीडियो को लाइक कीजिए, हो सके तो शेयर कीजिए।
मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए bye, have a good day for you, thanks for watching this video.